हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो एंजे जी के फैक्ट्स आज हम जानेंगे लगरांज पॉइंट के बारे में आखिर लगरांज पॉइंट क्या होता है बटिस से पहले हम थोड़ा गृत्वाकर्शन के बारे में जान लेते हैं दोस्तों आकर्षन का नियम कहता है कि दुनिया की हर एक वस्तु एक दूसरे को अपनी और आकर्षित करती है और जिसकी Great Nation Force ज्यादा होती है वह वस्तु को अपनी और खीच लेती है ऐसी ही गृत्व आकर्षन सूर्य, चंद्रमा और प्रित्व के बीच होती है समय गृत्व आकर्षन बल होता है या जिसका गृत्व आकर्षन बल ज्यादा होता है चीजे उसी की तरफ खीची चली जाती है जैसे प्रित्वी से हम कोई वस्तु अगर आकाश की तरफ उचालते हैं तो वह वापस प्रित्वी पर इसलिए गिर जाती है क्योंकि प्रित्वी बल ज्यादा होने के कारण सूरिय उसे अपनी और खीच लेता है और अगर सैटलाइट की दूरी प्रित्वी से कम होगी तो वह प्रित्वी पर गिर जाएगा क्योंकि दोनों का गृत्वाकर्शन बल लग रहा है और एक और सूरिय अपनी तरफ उसे खीच रहा है दूसरी तर लगरांज पॉइंट कहते हैं अब आप सोच रहे होंगे कि सूरिय तो इतना बड़ा है और प्रित्वी इसके सामने बिल्कुल छोटी सी तो है दोनों का गृत्वाकर्शन समान कैसे हो सकता है हाँ आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं लेकिन दोस्तों ये दूरी के हिसाब से स पांच बिंदू हैं जिन्हें L1, L2, L3, L4 और L5 से डिनोट किया गया है और इस रो इसी साल के अंतमी सूरिय के बारे में जानकारी हासिल करने के लिए आदित्य मिशन L1 बिंदू पर भेजने वाला है इससे हम सूरिय के बारे में अधिका अधिक जानकारी प्राप्त कर सक आई होप कि आप कोई जानकारी पसंद आई होगी ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को उन करना ना भूले